अवनी खिड़की से बाहर फैले बादलों को देखकर पड़ी खुश हो रही थी तो आ गए आप सब मेरी इस कहानी में मगर एक राज बताओं कहानी के आखिर में एक मौत होगी मेरी ही ये कहानी शुरू हुई थी आज से पांट साल पहले जब मैं भी ऐसे ही आस्मान में उड़ना चाहती थी मगर किस्मत को शायद कुछ और ही मन्जूर था मेरी पंक काट दिये गए बहुत टॉर्चर करता था वो पर फिर मेरी जिन्दगी बदली भी मगर अब मैं जमीन पर पांव रखने के लिए तरस्ती हूँ तरस्ती हूँ एक आम लड़की की तरहें जीने की लिए सोचती हूँ टॉर्चर ये था या पहले वाला सोचते सोचते अपनी खिड़की के बाहर उड रहे बादलों में खो जाती है उसकी आखों से आसो छलक रहे थे और वहें आखें मूंद लेती है अपनी बिस्तर में सो रही थी तभी दर्वाजे पर नौकर चाई लेकर आता है बेबी आपकी चाई अपनी देखे बिना ही हाँ छटक कर उसकी चाई गिरा देती है मा मैंनी कितनी बार कहा है कि मैं बैटी नहीं बैट कॉफी पीती हूँ उनली कॉफी मा स्वारी बेबी वो राज बाबा चाई पीते हैं ना तो मैं हर बार गलती कर देता हूँ एक तो तुम्हारी इस राज बाबा निना मेरा चीना हराम कर रखा है अवनी फ्रेश होकर नीचे आती है और ब्रेक्फस्ट टेबल पर बैट कर ही एक बंद कमरे की और घूरती जाती है उसने बड़ा चाको हाथ में लिया हुआ था और दर्वासे से एक जवान लड़का बाहर अंगडाही तोड़ता हूँ आता है उसे देखते ही अपनी गुसे में उसकी और चाको लेकर भागती है और सीधे उसपर हमला करती है अपनी का हमला चोक जाता है और वह घर में दोड़ने लगता है मा देखो ना दीदी मुझे जान से मारने की कोशिश कर रही है क्या अपनी तू भी सुभे पहले शुरू हो गई आज तो इस चुचुंदर को मैं नहीं छोड़ूंगी क्या बिगाड़ा यार दीदी मैंने तुमारा सब कुछ तो तो ने ही बिगाड़ा है पहले घर में सिर्फ मैं थी फिर तू पैदा हुआ मेरी मा बाबा कमरा सब पर कबजा कर लिया अब घर में जो बनेगा वो राज बाबा की पसंद से बनेगा हाँ बेट कॉफी नहीं बेट टी आएगी इस बेबी की तरफ तो कोई ध्यान ही नहीं दीता मा हो गई इसकी नौटन की शुरू अब ही अपने भाई या भेहन से लड़ते होंगे तो अभी कमेंट बॉक्स में जाकर हमें अपना यादकार किस्सा लिख कर हमारे साथ शेर करें मा में ऑफिस के लिए निकल रही हूँ ओकी बाई लव यू अच्छा ठीक है पर तेरी राजा बाबु को भी साथ लेती जाना इसे भी काम है छोड़ देना अपने में सुदकर चिड़कर मू बनाती है राज भी बरवडाता हुआ अपना बैग उठाने जाता है और राज जैसे ही अपना बैग उठाता है उसमें उसे ढेश सारे पैसे रख से नज़राती है वास्चर से मुड़कर देखता है तो अपनी उसकी और मुस्कुरा कर इशारा करती है माकुमत पता चलने दीना ये पैसे तेरे खूमने के लिए हैं जाकर आश कर और धोनो बाई बहन हस्ती हुए दर्वासे से बाहर निकलती हैं थोड़ी दूर चलती हुए अचानक से कुछ मन चले लड़की उनके पीछे चलने लगती है और अविनाश राज के सर पर एक टपली जमा दीता है तुम तुम फिर आगे परिशान करने एक बार में समझ नहीं आता क्या कि मैं तुम से प्यार नहीं करती अविनाश अपनी के चेहरे पर जोर से फूप मारता है पर हम तो करते हैं ना स्वीटी और वे राज के हाथ में पैसे थमा कर उसका माथा चूमता है जा चोटे टैक्सी से चले जाना क्योंकि तेरी दीदी तो अब हमारे साथ चलेगी अविनाश के बाद सुनकर पीछे खड़े उसके पंटर दोस्थ हसने लग जाते हैं ओ, मैं चलूँगी तुम्हारे साथ, माई फुट फुट सुनते ही अविनाश अपनी को टांगों से थाम करकंधे पर उठाता है तभी वहाँ ये ब्लाक कलर के लंबी मर्सेडीज आती है और अविनाश अपनी को उसमें बिठा देता है ए गुंडे, छोड़ दे मेरी दीदी को चिल छोटी, इस स्पागल का रोस का काम है इसमें इतना दम नहीं कि मेरा कुछ गलत करी तो अराम से जा और किसी को ये सब बता कर परिशान मत करना I know how to deal with this अविनाश काली चिल कर चला जाता है You bad boy, मेरी भाई के सामने तो तुमने आज लिमिट पार कर दी है तुम होंगी rich and smart, पर मैं भी कुछ कम नहीं हूँ अपनी गुसे से अविनाश पर हाथ उठाती है कि तभी अविनाश उसका हाथ चूमता है और दोनों एक साथ हसने लगते है आज वाला नाटक तो बहुत ही अच्छा था पिचारा राज भी ना और तुम? तुम डरी है नहीं? तभी अपनी अविनाश को अपने पास खीच कर उसका गाल जूमती है I love bad boy, honey अविनाश गाड़ी रोपता है और अपनी को गाड़ी से बहुत अकेल दीता है बताए, बताए, कॉमेंट में बताए, अनुमान रुकने नहीं चाहिए अविनाश तुम मुझे तंग करते हो, एक नंबर के बदमाश हो, लेकिन फिर भी मैं तुम ही को चाहती हूँ अविनाश के दोस्त अब गाड़ी में बैठ जाते है तभी अविनाश को पेड़ के पास एक लड़की की पच्छाई नजर आती है अविनाश को याद कर मुस्कुरा रही थी अविनी अपनी गाड़ी के पास जाती है कि तभी अचानक से उसके उपर पानी का फवारा आता है अविनी पूरी तरहें भीग गई थी ये किसकी बत्तमीजी है अविनाश कभी अपनी को गाड़ी का टायर पंचर कर देता तो कभी उसका रास्ता रोकता धीरे धीरे अविनी को इस चीज के आदत लग गई थी और अब से उसके निगाहे खुद ही अविनाश को ढूरने लगी थी एक दिन जब अविनाश नहीं आया तो अविनी देखिए बेचैन हो जाती है अबने इधर उदर देखी रही थी कि तभी अविनाश उसकी गाड़ी के उपर आकर बैट जाता है हाँ? हाँ? क्या आप मुझे ही ढूंट रही हैं आप? अबने उसे लेख कर मुस्कुराती है तभी एक बड़ी मॉसिटीज आकर रुकती है और उसमें से ड्राइवर आकर निकलता है सर आपने कार मंगाई थी हो माई गॉड कार शार है तुम्हारे पास मुझे तो लगाते कि तुम कोई लुख्य और मवाली हो वो क्या है न मैडम हमें शौफ की आदत नहीं है तो आपको लिफ चाहिए ची नहीं हमीं नहीं चाहिए हम चले अब खर और अपनी इतराती हुई घर चली जाती है अब अपनी का दिल अविनाश पर आने लगा था पर अविनाश का क्या अपनी जब ऑफिस में जा रही थी तो उसे लगा जैसे कोई उसे चुपके देख रहा हो और वह मुड़कर देखती है तो दूर एक काली गाड़ी खड़ी थी तो तुम आ ही गए ना अविनाश तुमसे भी मेरे बिना रहा नहीं जाता ना अपनी ऑफिस के बाद बाहर आती है तो उसे उसकी गाड़ी पर एक गुलाब का फोल और छोटी सी चौकलेट रखी होती है रोज की तरहें अपनी ऑफिस से निकल रही थी कि तब वे अपनी गाड़ी को देखकर चौक उठती है अपिनाश ने उसकी पूरी गाड़ी को चौकलेट से सजा रखा था नहीं अपिनाश इतना चीप किफ्ट कभी नहीं देगा पता नहीं किस मंचले की हरकत होगी और अपनी उसे उठा कर फैक कर चली जाती है तब भी वहाँ एक लड़का आता है और सड़क पर पड़ी उन चीजों को उठाता है उसकी आँखों से आसु चलक उठे थे शायद अपनी को कोई दूसरी चौकलेट पसंद होगी अगली वाँ थोड़ी महंगी दूँगा वो भी काफी सारी और अर्नव अपनी छोटी से घर में आता है एकदम सिंपल सा लड़का जिसका घर भी ऐसा आ कि चार लोग जितना ही स्पेस मुश्किल से हो अर्नव अपने कमरे में जाता है और बेचारी की आँखे नम थी वह सामने रखा एक गुलक उठाता है जिस पर लिखा था अपनी और वह उस गुलक को तोड़ दीता है जिसमें धेर सारे चिल्लड पैसे थे और वह एक बंद कमरे का दर्वासा खोड़ता है जिसमें लाल लाइट जल रही थी लाल लाइट के अंदर अपनी की अंगिनत तस्वीरे नजर आ रही थी जो अर्नव ने चुपके से ली होंगी अवनी मेरे पास पैसे तो नहीं है लेकिन मैं तुमें बहुत प्यार दूँगा और अर्नव अवनी की तस्वीर को सहलाते हुई वहीं सोचाता है अवनी के मन को अविनाश भाग गया था वहीं अविनाश क्या चाहता था कि तो कोई भी नहीं जानता था इन दो पैसे वालों के बीच कोई कुछला जा रहा था तो वो था अर्नव का गरीब प्यार दोस्तों क्या आपके साथ या आपके किसी दोस्त के साथ भी ऐसा हुआ था क्या जिसने अपना प्यार गरीबी के कारण खो दिया हो अगले दिन अवनी अपने घर का दर्वाजा खोलती है तो सामने एक बहुत बड़ा गुलदस्ता रखा रहता है अवनी उसे देख कर बड़ी ही खुश होती है मैं चानती थी आखिर तुम भी कब तक मुझसे मुफे कर रहोगी अविनाश उसमें एक लेटर रखा था जो लाल रंग के अक्षरों से सजा था ये ना सोचना कि ये बस स्याही है इसमें लिखा एक एक शब मेरे दिल से रगों तक बहरे खुण से लिखा है जो जितनी बात धड़कता है तो कहता है अवनी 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 मुस्कुरा रही थी आज मैं तुमसे अपने दिल की बाद जरूर कहूंगा मगर उसके लिए तुम्हें इस पते बराना होगा वो भी लाल कपड़ों में अपनी ये जान बहुत खुश होती है अचानक राज आकर अपनी से लेटर छीन लेता है नलायक इधर दे इसे, इधर ला किसका लेटर आया दिदी को कहीं जी जुका तो नहीं, खाली मस्टरीज वाले वैसे मुझे वो पसंद तो नहीं है मगर अगर तुम्झे महेंग गिफ्ट्स देगी तो मैं कॉपरेट कर लूँगा बना तो मा, दिदी के पास तभी अपनी तुरंत उसके मुँ में पैसे ठूस देती है ले निगल पैसे, नाखी बन रखा है तू तो मेरी जिन्दिगी का क्या यार दिदी, इतने सारे पैसे लेकर कबर में जाएगी क्या तुझ जैसे को तो मैं अपनी कबर के पास भी नाने दूँ राज हसता हुआ वहाँ से बाहर जाता है कि तभी अमिनाश उसकी गर्दर दबोच लेता है आह, दर दो रहा है मुझे भाई बोल जीजू, भाई नहीं हो मैं किसी का, तो बोल मुझे जीजू राज खबरा कर भाग जाता है अपनी शाम को तयार होकर अविनाश की दिये पते पर पहुचती है जहां चारू और एकदम अंधेरा था वे अंदर घुसती है, मगर आगी की कहानी तो देखने के लिए आपको अभी हमारे परिवार में और घुसना होगा और तब तक बताईए आखिर क्या होगा उस अपनी के साथ कौन कर रहा है उसको पंदेरे में अपनी का इंतजार अवनी लाल कपडों में उस जगे पहुचती है जहां चारो और खूब अंधेरा था अविनाश अब बस भी करो ऐसा सर्प्राइस मुझे थोड़ा डरा देते हैं और अवनी थोड़ा अंदर चलती है तभी अचानक से उस जगे एक अजीब सी हलचल होती है और चारो और रोश्नी जलती है अवनी देखती है कि वहां किसी की मौत हो रखी थी और सब लोग सफीद कपडों में बैट कर रो रहे थे वहां अचानक से अवनी को लाल कपडों में देख सब उसे घूर कर देखते हैं अवनी ये देख खबरा जाती है वो बाबा लाइट चली गए थी अभी मैं ठीक करके आया हूँ अरे ये बत्तमीज लड़की कौन है ऐसे दुख के अफसर पर रंगीन कपड़े बहन कर आई है और सब लोग अवनी को वहां से धक्के मार कर बाहर निकाल देते हैं अवनी सड़क पर पड़ी रो रही थी तभी वहां से अविनाश की गाड़ी जाती है और वे अवनी को देख हसता है अरे अरे वो देखो मेरे प्यार में अवनी तो समीन पर पड़ी है अरे इतना भी नहीं गिरते हैं प्यार में अवनी चलो खड़ी हो जाओ और अविनाश हस्ता हुआ वहां से चला जाता है अवनी अविनाश को बस घूर कर ही देखे जा रही थी तभी दूर खड़े अर्नव को अवनी को यू तकलीफ में देखकर बड़ी तकलीफ होती है तुम ठीक तो हो ना, तुम्हें कहीं लगी तो नहीं जैसे ही अर्नव अवनी को छूता हुआ उसे उठाने लगता है अवनी उल्टा उसे ही धकेल देती है और अर्नव के सिर्फर चोट लग जाती है अ, मा मगर अवनी एक बार भी पलट कर अर्नव की और नहीं देखती सड़क पर लड़की देखी नहीं कि तुरंत आ जाते हैं फाइदा उठाने और अविनाश, तुम्हें तो एक दिन में हासिल करके ही रहूंगी अवनी वहां से चड़कर चली जाती है अर्नव वहीं बैठकर रो रहा था पेचारा अर्नव रोता हुआ वहां से चला जाता है तीन दिशाओं में जा रहे इन तीन लोगों को नियती कहां मिलाएगी ये कोई भी नहीं जानता था अवनी जो अविनाश के प्यार में पागल थी वहीं अविनाश जो बस अपने मज़े के लिए हर किसी को बस खिलोना ही समझ रहा था वहीं अर्नव जो अवनी से सचा प्रीम करता था मगर तीनों का मिलन असंभव सा था अर्नव अपने घर लोड़ता है और अपने मा की तस्वीर के सामने खड़ा होकर अपने खून के हाथ उसकी तस्वीर पर लगाता है मा तु चाहती थी ना कि अपनी जैसी लड़की इस घर में तेरी बहु बन कर आए तो एक दिन मैं ऐसा जरू करके दिखाऊंगा मा और तब तेरी तस्वीर के आगे मैं नहीं अपनी दिया जलाएगी उधर अपनी अपने बाबा के पास जाती है टैट मुझे शादी करनी है ये सुनते ही राज हस देता है इस बुड़ा पे मैं शादी करके कहा जाएगी दिदी इधर ही गर में पड़ी रहे कम से कम तेरी सेलरी से मेरी तो आश होगी अपनी राज के बच्छानी बादू से और अधिक चड़ती है राज के बच्ची एक पार अगर उससे शादी हो गई ना तब तु फिर इतना पेसा मिल जाएगा कि तुझे बस एश ही एश करनी होगी ये सुनते ही अपनी के डाड निरंजन अपनी के जोरदार तमाचा लगा देते हैं तो तु क्या पैसो की वज़े से शादी करना चाहती है अपनी बेटा तुझे ये हमने तो नहीं सिखाया है किस ट्रैक पर जा रही है तू आज उस अविनाश की वज़े से मेरी मॉम डैट तक मुझे इतनी कलत नजर से देख रही है और अपनी रोते हुए कमरे में चली जाती है कुछ दिन में निरंजन उसके पास आता है अपनी मेरी बिटिया नराज हो गई क्या डैट की बात से हाँ हो गई नराज आप लोगों ने मेरी बात सुने बिना ही मुझे कितना भला पुरा कहा कि मैं आपको लालची लगती हूँ ना मेरी परी बिटिया तू तो मेरी बेटी नहीं बेटा है तुझसे तो जो शादी करेगा, वो खुदी चैन पाएगा, चल, मुझे बताए क्या बात है डैट, मुझे किसी से प्यार है, और मैं उसी से शादी करना चाहती हूँ कौन है वो? अविनाश अविनाश? कौन अविनाश? डैट, सुझीत रॉय का बेटा अविनाश रॉय, जो बड़ी कंपनियों के मालिक है ये नाम सुनते है, निरंजन काप जाता है क्या? सुझीत रॉय का बेटा? मगर वो तो एक नमबर का बदमाश और आवारा है नहीं डैट, प्लीज, आप मेरी खातेर उनके घर रिष्टा भेज़े ना? मैं चानती हो विनाश कभी मना नहीं करेगा एक बेटी की जित के आगे पाप हार मानकर खुद ही अपनी बेटी का रिष्टा लेकर अविनाश के बिल्डिंग के बाहर जाता है जहां पहले से ही काफी लोग लाइन में लगकर इंतिजार कर रहे थे और गार निरंजन को धकेल देता है, ये देख निरंजन को क्रोध आ जाता है और वहें जबरदस्ती घर के अंदर घुसने लगता है, तब ही वहें देखता है कि अविनाश का बाप सुजीत सामने सोफे पर बैठा होता है ये कौन बत्तमीज अंदर गुसा जा रहा है, सर बें निरंजन सिंगो, मैं आपके यहाँ अपनी बेटी का रिष्टा लेकर आया हूँ ये सुनते ही सुजीत की तो हसी ही फूट पढ़ती है एक मिनट, रिष्टा, मगर किसके लिए सर बेशक आपके बेटे के लिए ही लाऊंगा ना, और यहाँ कौन है हां, अरे हम भी है कतार में, लाओ, तस्वीर दिखाओ अगर पसंद आ गई तो तुम्हारी बेटी को तो हम ही अपना कर अविनाश की सोतेली मा भी तो बना सकते हैं दोनों ही केस में आएगी तो इसी घर में ये सुनते ही, निरंजिन का खून आग की तरह खौल जाता है सरी, आप कैसी बत्तमीजी कर रहे हैं उधर अपनी कमरे में बेजैन से होकर इधर उधर चकर लगा रही थी कि तब ही उसने अपने पीछे खड़ा अविनाश नजर आता है जो जोर से उसके बाल खीचता है आविनाश, बस भी करो, ठकते नहीं हो क्या तुम, मुझे तंक करते हुए अरे डाट गए है ना रिष्टे की बात करने, इतने भी क्यों बेजैन हो रही हो तुम और अवनी के खयालों से निकला अविनाश औजल हो जाता है ये देख अवनी शर्मा जाती है चिल्ला मत निरंजन, तु अपनी अवकाज जानता भी है क्या सिंग लोग राय खानना की बराबरी करने लगे है गार्स, इस विकावी को अंदर किसने आने दिया अरे जाता हो, ये तो मेरी पागल बेटी ने ही जिद की थी तब मैं इस घमंडी आदमी के सामने आया वड़ना मेरी बेटी तो क्या मैं उसकी पड़्चाएं भी इस घर में नहीं पढ़ने दूँगा निरंजन अपनी बेजती करवाकर वहां से चला जाता है अविनाश कैसे नलाय काम कर रहा है तुझे कोई हमारे बराबर की लड़की नहीं मिली थी क्या अविनाश अपने पिता से बहुत डरता था, वह नजर जुका लिता है अविनाश घर से बाहर निकल रहा था, तब ही उसे देखते ही सब लोग हस्ती है अविनाश जैसे जैसे आगली चल रहा था, उसे ऐसे ही ताने मिलते जा रहे थे तब ही वह पलट कर देखता है, तो उसके बाप सुझीत का चहरा पूरा उत्रा हुआ था अवनी, तुम्हें तो मैं छोड़ूंगा नहीं निरंजर अपने घर के बाहर गाड़ी रोग कर लोड़ता है, तब ही अवनी उसे खिड़की में से देखती है और सीडियों में से ही अपने पिता को आता देखती है बस कुछ देर में डाट मेरे लिए खुश खपरी लेकर आएंगे और फिर मैं और अविनाश, I'm so happy तब ही अवनी को अविनाश फिर से नजर आता है रहा नहीं जा रहा ना तुमसे, तुम फिर आ गए ना? ना, नहीं रहा जा रहा अच्छा जी, मकर थोड़ा इंतसार तो करना ही होगा ना अविनाश बाबू डाड अभी बस तुम्हारे घर से खुश खबरी लेकर ही लोटे हैं एक भर वो मॉम से डिसकस कर ले, फिर मुझे भी बताएंगे और मैं तुम्हें बताऊंगी अविनाश मुस्कुराता हुआ, अवनी के करीब आता है और उसके कांधों को जकरता है ये देख, अवनी आहे भरती है, तभी अविनाश अवनी की गर्दन को चूमता है अविनाश, नहीं, अभी नहीं, अभी शादी में वक्त है ना शादी में वक्त है तो क्या हुआ, पर हम सुहाग राद तो अभी मना सकते हैं न? हट, तुम तो खयालों में भी तंक करना नहीं छोड़ोगी मुझी अवनी मस्त होकर जूम रही थी कि तभी अविनाश पीछे से आकर उसके बाल जोर से खीच कर उसे अपने और घुमाता है अवनी को असल में बहुत दर्द हो रहा था, वे अविनाश को थपड़ भी लगाती है, मगर अविनाश उसके बाल नहीं छोड़ता अविनाश छोड़ो मुझे, अब मुझे सच मुझ दर्द हो रहा है यार, मगर अविनाश और जोर से उसके बाल खीचता है आँ, आँ, आँ तब ही अपनी दर्द में बिलगती हुई, अविनाश के हाथ पर दाँच से जोर से काटती है, इतना जोर से कि अविनाश को खून आने लगता है, ये देख अपनी चौक कर दूर हटती है खून, यानि कि तुम खयाल नहीं, सच में हो अविनाश हाँ, मैं सच में हूँ, और एक बात अपने इस भेजे में घुसा लो, कि तुम ख्वाब और हकिकत दोनों में ही मुझे हासिल नहीं कर सकोगी अपनी सदमे में थी कि अचानक निरंजन महां आ जाता है, और अविनाश को अपनी के कमरे में देखकर उसके थपर लगा दीता है मेरी बेटी के कमरे में घुसते हुँ, तुझे शर्म नहीं आई नीच, क्या यही तरे बिगडल बाप ने सिखा है तुझे अपने बाप के बारे में सुनती ही अविनाश को भी गुसा आ जाता है, और वो निरंजन का हाथ पकड़ लीता है इससे शादी करना चाहती थी ना तू अपनी, जिसके बाप ने आज मुझे इतना जलिल किया, कि मेरा घर लोटना मुश्किल हो गया था जलिल तो मेरे डेट हुए है, तुम सब की वज़य से, शादी करनी थी ना अपनी तुम्हें, शादी होगी और मुझे से ही होगी, कोई रोक कर दिखा सके तो रोक कर दिखा देना अंजना और निरंजन एकदम डर गए थे मगर यह याद रखना, शादी मुझसे होगी, मगर पत्नी तु मेरी ना होगी, प्यार तुझे मुझसे होगा, मगर बदले में मुझसे प्यार नहीं मिलेगा, तु बहु और पत्नी जैसे शब्द सुनने के लिए तरप जाएगी अवनी, बोल, चाती है अभी ऐसी शादी अविनाश भड़क कर चला तो गया था, सारा महौल शांत हो चुका था, निरंजन और अंजना भी अपनी कमरे में चले गए थे, मगर शांती तो हर तुफान से पहले भी होती है, उस रात भी खिडकी के बहार एक भयंकर तुफान आया था, दूर किसी अंधेरे खंडर में जल रही आग के पास वैठा एक पंडित कुछ मंत्र जाप कर रहा था, जमीन पर घुंगरु सजी पायल वाले पाउं चंचन करते चल रहे थे, और मंडब में खड़ा था एक दुलहा, अगले दिन अपनी की आँख खोलती है और वह देखती है अपनी दुलहन के जोडे में कि सब एक दूसरे से नफरत में तो कभी इश्क में मरे जा रही हैं, जानने के लिए देखते रहे हमारी एकदम नई और अलग कहानी इश्क में मर जामा केवल लाफसिटी पर हेलो दोस्तों, याद कर रहे हो या नहीं हमें? पर श्लोग, मैं तुछ आती हो कि ये हमें बिल्कुल भी याद ना करें, अरे याद नहीं करेंगे, तभी तो नई कहानी से दिल लगाएंगे ना? दुलन बनी अबनी अपने होश में आती है, और अपना घूमता हुआ सर पकड़ती है, ये सेर इतना खूमके रहा है, और अबनी जूमते हुए उठ खड़ी होती है, और अपने हाथ में कंगन देख चौकती है, तब इदह आइने के आगे जा खड़ी होती है, ओ God, no, मैं दुलन की कप्रों में क्या कर रही हूँ और मैं कहा हूँ, मुझे कुछ याद क्यों नहीं आ रहा है ये जगह, ये जगह तो तब ही अपनी पलट कर बिस्तर की और देखती है तो उसके होश उड़ जाती है बिस्तर पर ओंधे मूग करके एक लड़का पड़ा था, जिसने दुले की कपड़े पहने थे ये उठो, उठो, कौन हो तुम? और जैसे ही वह लड़का अपना चहरा उठाता है, अवनी उसे देख हैरान थी, वह अर्नव ही था तुम? आखिर तुम हो कौन? और ये सब क्या तमाशा है? तब ही अर्नव आकर अवनी का हाथ थामता है अपसे यही तुम्हारा घर है अवनी, तुम और मैंने शादी की है, इसलिए अपने पती के पास रहना तुम्हारा काम है अवनी के पाउं के नीचे सी तुमानों जमीन ही किसक गई हो Excuse me, who the hell are you? शादी? कौन सी शादी? और कब होई? मैं तो तुम्ही जानती तक नहीं हूँ अवनी को रात का आखरी समय याद आता है, जब वह अविनाश के साथ अपने कमरे में खड़ी थी अवनी सिंग, तुने जो आद मेरे घर पर तमाशा खड़ा किया है, उसके बाद मेरी नजरे हर वक्त तुछ पर ही रहेंगी और अविनाश पहां से चला जाता है, अविनाश बहुत भड़का हुआ था और वह फोन निकालता है उस अवनी को शादी करनी है न, मैं करता हूँ उससे शादी, ऐसी शादी करूँगा कि अपसे मेरा नाम लेने से भी वकाप उठेगी अवनी अविनाश के इस रवये से दुखी थी पापा, भगवान ने हमें इतना सक्षम तो बनाया है कि हम कमा कर खा रही है तो ये प्यार में अमीरी गरीबी और हैसियत कैसी? मेरा दिल टूट गया है पापा अपनी रोते हुए बाहर जाने लगती है, तब है उसकी माँ से रोख देती है अभी घर से बाहर ना जा अपनी, ये सनकी अभिनाश आज ही धमकी दे कर गया है, कहीं कुछ मगर अपनी नहीं मानती और बाहर जाकर शराप पी कर सड़क पर चलने लगती है दिल मेरा पूछ रहा है तुम से क्या प्यार करोगी मुझे से तभी अचानक से पीछे से काले रंग की एक गाड़ी आती है, जो अपनी के करीब आकर रुकती है और उसे फीच कर अंदर विठा लेती है, वे छट पटा रही थी ले चलो इसे मढणब में और वे एक खंडर में दुलन के रूप में खड़ी कर दी जाती है अपनी नशे की हालत में धुंदली आखों से देख रही थी सामने आख जल रही थी और हवन कुंट के पास खड़ा था अर्णव जिसके हाथ बंधे हुए थे ये सब क्या कर रहे हो आप सब मेरी अपनी के साथ जबरदस्ती मत करो छोड़ दो उसे प्लीज ऐसा ना करो आकिर हो कौन तुम सब तभी एक बदमाश आकर अर्णव की थपर मारता है चुप चाप अभी इससे शादी करो वरना हम सब मिलकर इसके कपड़े वार देंगे देखना चाहोगे और वे बदमाश अपनी की और अपना हाथ बढ़ाता है ने ने मैं करूँगा इसे छोना नहीं शादी शादी हो रही है मैं भी करूँगी शादी पर उस बाड बॉय से नहीं तुम मुझे गुट बॉय नजर आ रही हो मैं तुमसे ही करूँगी और अर्नव अपनी से शादी रचाता है तब ही अर्नव अपनी की मांग भरती हुए उसका चेहरा देखता है ये खेल कैसा है? कौन खेला है? मैं नहीं जानता मगर मैं तो असल में तुमसे रिश्च करता हूँ मेरी अपनी और अर्नव द्वारा अपनी की मांग भरती ही वह उसकी बीवी बन जाती है वो बदमाश अपनी और अर्नव को गाड़ी में बिठा कर सीधे अर्नव की घर पर फैक कर चले जाती है काम हो गया है अब हर शर्मिंद्गी का बदला लिया जाएगा अपनी को रात की धुनली सब बाते याद आती है जिसे याद कर वे अपना अपाखो बैठती है ये शादी ये शादी नहीं धोका है एक मिनट मैंने तुम्हें कहीं दीखा है तुम तो वही हो ना चो उस दिन मेरे ऑफिस के बाहर थी तुम सब मिले हुए हो नहीं अपनी मैं किसी से नहीं मिला हुआ मैं तो उस दाद घर से बहाँ जा रहा था तब ये कुछ लोग मुझे पकड़ कर वहाँ उठा कर ले गए अपनी अर्णव के घर में बाहर जाकर देखती है तो वह घर तो बहुत छोटा सा था ये क्या धोकी से शादी होई वो भी एक भिकारी से ये तो मेरे कमरे से भी छोटा घर है ही राम मैं तो बरबाद हो गई पापा मुझे पच्छा लो मुझे घर जाना है मुझे घर जाना है अपनी पहले फ्रेश हो जाओ फिर चलेंगे न माँ पिताजी के पास एक्सक्यूज में वो मेरे मॉम डेड है तुम जैसे भी कारी के नहीं मेरे मॉम को देख लोगे न तो तुम्हारी मॉम तो उनके आगे दासी लगेंगी दासी और अपनी वहां से चली जाती है अर्नव को अपनी की बात से बहुत चोट पहुचती है हाँ मेरी माँ दासी ही तो है जो भगवान की सेवा करने उनके पास चली गई अर्नव अपनी को उसकी माँ बाबा की यहां लेकर जाता है मॉम टैट दरवासा खोलो नाम मतले हमारा अपनी जुबान से, हमारी कोई बेटी नहीं है शाबाश बेटी, मेरा दूद जितना लजजित कर सकती थी उतना कर ही दिया ना तूने शाबाश, अपनी अप चली जा यहां से तू, इस घर में तीरी अप कोई भी जगह नहीं है मंगर आखिर हुआ क्या है? और वो दर्वाश नहीं खोलते हैं और अपनी उदास होकर रोते हुए अर्णव के साथ लोटती है अपनी तुम उदास मत हो, मैं हूना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा, तुम्हारी परच्छाई की तरह वे अपनी का हाथ पकड़ता है, तो अपनी हाथ छटक कर घर के अंदर चली जाती है और कमरी से बाहर अर्णव का सारा समान सेखते हुए दर्वाश लगा लेती है विचारे अर्णव के घर में रहने को एक ही कमरा था, मगर वे कुछ नहीं बोलता कोई बात नहीं अपनी, मुझे घर में रहने की जगह की नहीं पड़ी, मुझे तो बस मेरी अपनी के दिल में रात का समय होता है, अपनी के पेट में चूहे कूद रहे थे, वे आहिस्ता से दवे पाव बाहर आती है जैसे ही वे दर्वाजा खोलती है, तो देखती है कि अर्णव तो वहाँ दहलीज के पास चादर बिचा कर सो रहा है ची, ऐसे पिखारी से शादी करने से अच्छा तो था, अफिनाश मुझे उसकी रखेल या नौकरानी ही बना लेता अर्णव ये बात सुन लेता है, मगर वेह अपने आसों का घूट पी कर सोता रहता है अपनी अर्णव को लांग कर सोई घर में जाती है ये पर्थर भी खाली है, ये भी अरी स्कर में कुछ खाने को है भी या नहीं अवनी बरतन उठाकर घर से बाहर फेकने लगती है रात के अंधेरी में इतना शोर होने से वहां आसपास रह रहे ही लोग जाक जाती है और अवनी को ऐसा करती दीख अच्रज में बढ़ जाती है अरे ये तो कल ही आई है आते ही लड़के की नाक में दम करना शुरू कर दिया अवनी ये सुनती है और बरतन उठाकर औरत की और फेक्ती है इसके साथ तुम्हारा भी सरफोर दूँगी मेरी अम्मा बनने की कोशिश ना करना ठीक है न? अवनी बस करो प्लीज आज के लिए काफी है हम दोनों घर के अंदर बात करते हैं न? यहां मेरी मा की बहुत इज़द है प्लीज अंदर चलो और अर्णव अपनी को अंदर लेकर जाता है ओ माई गॉड तुम्हारे भिकारी मा की भी इज़द थी क्या? ओ कहीं वो फैकी हुए पैसो को देख कर जुकती नहीं थी क्या? और फिर सिर्फ बंधा नोठी लेती थी भीक्षा में? अवनी के शब तीर की तरहें बार-बार बस चलते ही जा रहे थे उस रात एक और राज अपने रहसे की और बढ़ रहा था रात की अंधेरी में निरंजर के घर से दबेपा और काली कंबल ओड़ी कोई निकल रहा था निकलते हुए वह अगली गली में घुच जाता है और वहां सड़क पर उसे एक काली गाड़ी नजर आती है काली गाड़ी उसके सामने रुखती है और वे उसमें बैट जाता है सीधा सा देखने वाला राज कोई तो रास दबाई हुए था और आखिर कौन थी वो लड़की राज गाड़ी से बहार आता है और दवे पाओ घर लोट रहा था अचानक तभी घर की लाइफ ओन हो जाती है अंजना ने राज को चोरी छिपे घर में आते देख लिया था मा तुम सोई नहीं वो मैं बस अवनी की भूख के मारे जान निकल रही थी मैं कुछ बना दू तुमारे लिए अवनी मुझे तो भूख है रहने के आदत है मैं जान बूख कर एक वक्त का खाना नहीं खाता था कि मुझे एसास रहे कि भूख लगना कैसा होता है और मैं अपने पुराने दिन ना भोलू अवनी को तो अर्नव की हर बात से चड़ थी अगर तुम बीच में ना आती थो आज मैं अविनार से शादी कर मेहल जैसी घर की महरानी होती पता है अगर मुझे भूख लगती तो वो कुछ बनाता नहीं मिल्कि पिज़ा की दुकान ही खरीद कर ला दीता अर्नव को अपने हालात पर गुस्सा आता है और वे अवनी के जाने के बाद अपना एक और गुल्लक तोर कर उसमें से पैसे निकालता है अवनी भले ही मैं भूखा रह जाओं मगद तुम्हारे खौईशने जरूर पूरी करूंगा I love you अवनी, I love you राज खबराता हुँआ अपनी मा की और देख रहा था कि तभे अंजना उसकी और देख कर मुस्कुराई वही थी न वो? हाँ मा वही थी पायल उसे शक तो नहीं हुआ न कुछ? नहीं मा, पायल हमारे प्लान के बार में कुछ भी नहीं जानती है, कुछ भी नहीं शाबाज बेटा, जो अपनी ना कर सकी वो अब तू करेगा और तब मैं कर्फ से कहूं कि मैं हूँ अंजना सिंग, राज की मा राज एमोशनल होकर अंजना को गले लगा लेता है अब इस इश्क में अभी तो खेल और भी लंबा खेला जाएगा, मौत का खेल भी और तब ही वहाँ अविनाश के खर का दरवाजा खुलता है और रात के अंधेरे में एक लड़की की काली परचाएं उसके कमरे की और बढ़ रही थी जिसके हाथ में पिस्टिल थी वे जाकर सोते होई अविनाश के सिर पर गन पॉइंट करती है अचानक अविनाश की आँख खुलती है, मगर वहाँ पर कोई भी नहीं था अगले दिन, जैसे ही अपनी उड़ती है, वे कमरे के बाहर आती है तो टेबल पर धेर सारे पिज्जाज रखे देखती है, और अर्नव का एक नोट देखती है अवनी चाहे मुझे मेरे सारे सपनों को बेचकर तुमारे खुआशे खरीदनी पड़ जाए, मैं वो भी पूरी करूँगा जो कि मैं तुमसे बेन तहां प्यार करता हूँ, तुम सोच भी ने सकती इतना जादा बेफकुप कहीं का, कल मिले एक दिन हुआ है और जनाब प्यार करते हैं अपनी दबा कर खाना खाती है, अबसे अपनी की लाख पे रुखी पर भी अर्नव उसकी हर ख्वाहिश पूरी करता है अर्नव के पाउं के छाले, माथे के पसीने और भारी कंधों ने कभी भी अपनी के किसी इच्छा को मरने नहीं दिया मगर अपनी का पैसो का मोग कभी भी अर्नव के प्यार की और नहीं देख सका जैसे ही अर्नव कुछ अच्छा लाता, अपनी उसे फैक देती ची, ऐसी चीज तो हमारे नौकर भी इस्तिमाल नहीं करती अच्छा सुनो, मुझे पांच हजार रुपे चाहिए, मुझे पारलर चाना है पांच हजार? और इस बार अपनी की खुशी के लिए अर्नव का एक और गुल्लक तूट जाता है और वे इस बार भी अपनी का मन रखता है अर्नव काम के सिलसले में अकसर बाहर रहता था और अपनी घर पर अकेली तभी उसकी नजर एक बंद कमरे पर पढ़ती है और वे उस कमरे को खोलती है इस कमरे में इतना अंधीरा क्यों है? और अपनी कमरे की बत्ती जलाती है तो उस कमरे में लाल रोशनी में दिवार उपर लटक रही धेरो तस्वीरे उसे नजर आती है ओ गॉड ये सब क्या है उस कमरे में अबनी की हर एक पल की तस्वीर थी जब अकसर अर्णव उसे छिप कर देखता था अबनी की आखों में अर्णव की द्वारा किया गया ऐसा प्यार देखकर आशुच छलग गए थे इतना सब वो भी बस मेरी लिए कबसे अर्णव आखिर कबसे हो कौन तुम तब ही वहाँ अबनी के मन की परचाई आती है क्या हुआ पिखल का याना मन पस इतनी सी चीज से थोड़ा दिमाग लगा अबनी जिन्दकी खाली पेट नहीं गुजरेगी और किये और इसका तो पुरा खांदान ही भिकारी लगता है ऐसे आदमी के साथ कैसे गुजारा करेगी तू अबनी कैसे हाँ तुम एकदब सही कह रही हो अबनी मुझे प्राक्टिकल होना होगा मैं नहीं चाहती मेरी हालत भी इस भिकारी पने और इस गरीब मा की दरह हो और अबनी वहां से जैसे ही निकलने लगती है वे देखती है कि सामने एक औरत की तस्वीर टंगी है जिस पर मा लिखा था तस्वीर पर फूलों की माला टंगी थी अबनी ये देख कर सहम जाती है ये अर्णव की मा है इसका मतलम में इतने समय से उसकी मरी हुई मा को बक रही थी उसे अपने किये पर पश्तावा होता है अंजना के मन में एक अलग ही बात छिपी हुई थी वह अपने कमरे में जाकर आइने के सामने खड़ी होकर हस्ती है मंडप में बैठी एक लड़की लगातार रूई जा रही थी नहीं आया ना वो जानती थी फिर भी धोका खाई वो नहीं आया ना अपनी को घर से बाहर जाता देख अंजना एक फोन मिलाती है हाँ अपनी घर से निकल गई है ठीक है आने दो से अब देखते हैं कि इश्क के इस खेल में कौन मोहरा है और कौन चाल चल रहा है इश्क, वफा और मौत के इस खेल में आखिर किसकी होगी शय और मात हमारी इस कहानी का तयार हो रहा है मगर आप यूँ ऐसे रूट कर जाएंगी तो आने वाले कैसे आप तक आएंगी अभी लव सिटी का सफर शुरू ही हुआ है असली मज़ा तो आगे आने वाला है इसलिए जो अभी आपके साथ हैं उन्हें प्यार दीजिए इश्के के रंग से तो हम आपको रंग चुके हैं पर अब बारी है इश्क में मर जाने की तो आईए ऐसी जुनोनी कहानी को मिल कर देखें जो आज से पहले किसी यीट्यूब चैनल पर नहीं की गई है आउश लोग हम तो देखते हैं लव सिटी की नई कहानी इश्क में मर जावा केवल लव सिटी पर सुनो अपनी घर से निकल चुकी है अब आगे का काम तुम्हारा होगा और वह लड़की की काली परचाई अपनी का पीछा करने लगती है पीछा होता देख अवनी जोर-जोर से चलनी लगती है जितनी तेजी से अवनी के कदम चल रहे थी उतनी ही तेजी से अवनी की परचाई भी चल रही थी मगर एक जिंगे जाकर अवनी रुख जाती है क्योंकि सामने दिवार थी अवनी के पाउं काप रहे थे क्या चाहती हैं तो तेरी मौत इश्क में मर जावा तू जो कहे वो कर जावा इस इश्क में मर जावा और परच्छाई अवनी की और चाकू से मार देती है अवनी को लगने वाली चोट तो बीच में ही किसी और को लगती है अर्नम ने वह जाकू अपने उपर ले लिया था और वह घायल हालत में ही सामने खड़ी उस लड़की की परच्छाई पर जपट पड़ता है कौन है तू? और क्यों माना चाहती है मेरी अपनी को? मगर वह लड़की अर्नम की हाथ नहीं आती और वहाँ से भाग जाती है अब सवाल यह है कि क्या यह वही लड़की है जो अपनी के भाई राज के साथ उस रोस गाड़ी में थी? तो क्या इस खेल में राज भी शामिर है? और अंजना? अंजना ने अपनी ही बेटी पर हमला क्यों कराया था? सवाल बहुत से हैं मगर जवाब तू आप ही देंगे अभी आईए कमेंट बॉक्स में और सब अपनी अपनी कहानी का वर्जिन बताए अर्नव सड़क पर घायल हालत में था अपनी ये देख खबरा रही थी तुम पागल हो गया अर्नव? तुम्हें बीच में आने की क्या सरुरत थी? आई लव यू अपनी और बेहोश अर्नव को जैसे तैसे अपनी घर लेकर आती है तभी पास की क्लिनिक से डॉक्टर आकर अर्नव को देखता है देखे एक खाओ इतना जानलेवा तो नहीं है मगर अभी कुछ दिनों के लिए कोई काम ना करें तो ही बहतर है ये रही दवाईया आप लेकर आईए डॉक्टर के जाने की बाद अर्नव उठने लगता है तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना अर्नव सुना नहीं कि अब तुमें सिर्ट पेडरेस्ट करनी है अपनी अगर आराम करूंगा तो हम खाएंगे क्या यहां तो मैं रोज जितना कुआ खोटता हूँ उसी में सपानी पीते हैं अगर बिस्तर पर पढ़ा रहा तो तुम क्या खाओगी मैं कमा लूँगी पर तुम अभी अराम करो और अपनी दवाई लेने बाहर जाती है अवनी के जाती ही अर्नफ फोन निकालता है हाँ वो अभी घर से निकली है अविनाश अपनी कमरे में खिड़की के पास खड़ा था कि तभी वही पर चाई लड़की दर्वाजे पर चाको लेकर खड़ी होती है और धीरे धीरे अविनाश की और बढ़ने लगती है मुझे अवनी क्यों याद आ रही है बहुत दिनों से उसकी कोई ख़बर भी नहीं मिली है वह एक फोन करता है हलो अविनाश बोला हाओ जिस काम के लिए तुम्हें पहले रखा था अब फिर से उसी काम पलग जा ठीक है सर राज मुसकुराता हूँ अपनी मा के पास जाता है मा उसी का फोन आया था कहता है कि फिर से मेरी जरूरत है अवनी दीदी के बारे में जानकारी देने के लिए मैंने हाँ बोल दिया शबश वो सोचता है कि वे सारा खेल खेल रहा है मगर इस खेल का मास्टर माइंड तो इसी घर में है मैं पायल को फोन करता हूं और राश फोन निकाल कर फोन करता है तो वे फोन अविनाश की ठीक पीछे बचता है अविराश चौप से पीछे मुड़ता है तो देखता है एक लड़की चाकू लिए पीछे खड़ी थी जो उसकी और देखकर मुस्कुरा रही थी तुम मेरे कमरे में? ओ कमौन भाई मैं तो तुम्हारे लिए आप लेकर आई थी लो ये सेब लो और ये चाकू कुचल दो इस सेब को तु पागल वागल हो गई है लगता है छोटी चल जाब यहां से मैं भी थोड़ा परिशान हूँ अविनाश तिल में लाता सा वहां से चला जाता है और पाइल गुसे से इसे इपर शाकू मारती है अपनी दवाई लेने जाती है तो दुकानदार उसे बिल देता है पांच हजार की दवाईयां मकर इतने पैसे मैं कैसे तब ही वह पर्स में हाठ डाल कर देखती है कि अरनव ने उसे पांच हजार रुपे पार्लर के लिए दिये थे पर यह तो मेरी है अगर इन्हें दे दिया तो मैं पार्लर कैसे चाओंगी नहीं नहीं अपनी तेरा रूप, रंग, भूख, इच्छाएं सब अर्णव की जान के आके छोटी है अपनी तुरंग पैसे निकाल कर देती है और दवाई ले लेती है आथ से पहले मैंने ऐसा कभी नहीं किया था मगर मुझे ऐसा करके बहुत सुकोन मिल रहा है अगर क्यों और अपनी घर की आट जाती है कि तब ही उसे घर के अंदर से कुछ-खुस वसाहट सुनाई पड़ती है और वह दौटकर जैसे ही अंदर जाती है तो देखती है कि अर्णव बिसर पर लेटा था, हाथ चोड़कर बढ़ बढ़ा रहा था और उसके ठीक सामने वही लड़की चाको लेकर उस पर हमला करने वाली थी उसके हाथ खून से सने हुए थे ये तो वही है जिसने पहले भी अर्णव पर हमला किया था आपनी पीछे से जाकर उसे धकेल देती है बहुत बड़ी गलती कर रही हो तुम इससे बचाकर ये मीरा नहीं तो किसी का भी नहीं होगा किसी का भी नहीं वो किसी का नहीं मेरा पती है लड़की बले ही हमारी शादी एक फरेब हो मगर वो अगनी, वो सिंदूर और वो साथ फेरे वो कोई छल नहीं था एक लडाई में मेरी इस किसमत से लड रही हो और अब एक लडाई तुझसे भी लड लूँगी अपनी अर्नव सिंग हुमें अर्नव की पतनी अगर दुपारा मेरी पती को हाथ लगाया न तो तब ही अबनी उस पर जैसे ही हावी होने लगती है तो वे वहाँ से भाग जाती है अर्नव अबनी को ऐसे देख एक्दम शौक था अबनी क्या कहा तुमने अभी? हाँ तुब शादी होई है तो शादी ही कहोंगी न अब तुम अमीर हो या गरीब? हो तो आखेर मेरे पती ही खेर ये रही तुमारी दवाईया अबनी में अर्नव की अच्छाई को देख बदलावा रहा था वे अर्नव की देख भाल करने लगी थी अबिनाश अबनी के खयालों में खोया हुआ था कि सडक पर गाड़ी चला रहा था कि तभी उसके पेड़ के पीछे वही लड़की नज़रा आज तो जान कर ही रहोंगा और वे गाड़ी से उतर कर उस पेड़ की ओर जाता है जैसे ही लड़की भागने लगती है अबिनाश तुरंद उसका हार जपट लीता है छोड़ो ना अबिनाश यूँ सारे आप मुझे पकड़ोगी तो इतना सता होगी अब तुम मुझे महग क्या कर रहे हूँ डार्लिंग तुम लाग छिपा लो प्यार मगर दुनिया को पता चल जाएगा मगर मैड़म ऐसे छिप-छिप कर मिलने से मिलने का मज़ा तो आएगा ना अबिनाश की आखों में एक अलग सी आग थी महग उसे सीने से लगा कर शान्त करती है सुनिये जी अपनी ने हमारे पीठ में चुरा भौका है ऐसे में उसस चीज का एसास होना बहुत जरूरी है कि हमें छोड़कर वो अगर गई है तो उसे दुनिया का कष्ट कितना झेलना पड़ेगा आप उसके सारे अकाउंट्स ब्लॉक कर दीजिए निरंजन अपनी से बहुत प्यार करता था मगर वह भी अपनी के बिना बताए गई शादी से एकदम हर्ट हो चुका था वह अपनी के अकाउंट ब्लॉक कर दीता है साथ ही अंजना उसे कागस पत्र भी चला देती है देख अपनी अब इस दुनिया में जीना कितना मश्किल होगा अंजना की नफरत अपनी के लिए बहुत भारी पड़ रही थी अर्णव जब सो रहा था तो अपनी देखती है कि घर में सारा राशन खत्म हो रहा है और अर्णव की आगे की दवाई भी वे कमरे में जाती है तभी पर्ड़े की पीछे अपनी को कुछ गुल्लक दिखते हैं जिस पर अपनी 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 लिखा था ये क्या इसका मतलब अर्णव ने हर बार मेरी जरूरत पर अपनी बचट के पैसे खर्च कर दिये आज की इस आर्टिफिशल दुनिया में इतना सच्छा प्यार क्यों कर रही हो अर्णव तुम वो भी मुझ से जिसने साफ मन से ज़्यादा तो अराम और दौलत को ही चुना अपनी की आवाज में आत्म दिलानी कूट कूट कर भरी थी शाहिद अकाउन में जो पैसे हैं उससे इस घर की तकलीफ दूर कर सको मगर अपनी जब पैसे निकालने जाती है तो उसे वहाँ भी निराशा ही होती है अब अपनी के हाथ में ना पैसा था ना नौकरी वे घर लोट रही थी कि तभी उसने पडोस के महॉले से एक काम वाली को बहार निकलते जाते देखा अब निकल जा काम देले का भी नहीं करती है और समान चुराया हजारों का चली जा और कल से माद आना अब निका पूरा ध्यान उधर ही था आज की टाइम में तो रिष्टा ढूनना फिर भी आसान है मगर एक अच्छी काम वाली ढूनना तो आयो तोबा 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 लगे ऐसे काम वाली को तो पर बेहन अब तो क्या करेगी यहाँ तो कोई दूसरी नौकरानी मिलना मुश्किल है देख मुझे फाल तो पैसे देना पड़े मैं दे दूँगी मगर इस बार काम वाली तो अच्छी ही रखूंगी अबनी वहाँ से चली जाती है और जैसे ही घर लोटती है घर में चारों और देखती है क्या सूच रही है तू तू एक पड़ील के लड़की है ऐसे खयाल पने मन से निकालती नहीं अबनी अब यही तेरी जिंदगी है इसे स्वर्क बनाना तेरा काम है वो वत यास कर जब इस लड़की ने अपने पाउं के छाले हाथों से मिटती लखी रहे और शरीर से बहते खून और पसीने के और दीखा भी नहीं ताकि सिर्फ तू खुश रह सके याद कर अबनी याद कर कभी अर्णव नीन से जाग जाता है अबनी अर्णव के लिए खाना बनाती है घर में इतना ही राशन बचा था कि अबनी बस एक इनसान का खाना बना सकती थी जो कि उसने अर्णव को दे दिया अबनी तुम भी तो खाओ अर्णव के ये बात सुनकर अबनी कातो कलीजा ही फट गया इतना प्यार तो उसे कभी अपने घर पर भी नहीं मिला था अबनी एमोशनल होकर अर्णव के सीने से लगती है पहली बार ये लमहा आया था अर्णव तो एकदम सुन हो गया था अबनी उठकर जाने लगती है अर्णव मुझे एक बहुत अच्छी नौकरी मिली है मैं कल से जोइन करने वाली हूँ अब सब ठीक हो जाएगा अर्णव ये जान खुश होता है अगले दिन अबनी उस महले में काम करने जाती है अबनी इतनी सुन्दर थी कि कि किसी को विश्वासी नहीं हो रहा था कि वह नौकरानी है अबनी जाडू पोचा बरतन सब करके ठकी हुई घर लोटती है मगर उसने एक बार भी अर्णव को एहसास नहीं होने दिया धीरे धीरे दोनों पती पत्नी का प्यार बढ़ने लगा अब अबनी और अर्णव एक हे बिस्तर पर सोने लगे थे अर्णव मा के साथ क्या हुआ था अर्णव ये सवास सुनकर सहम जाता है और उसके कानों में कुछ आवाजे और धुनली यादे चलने लगती है इस दूसरी औरत के लिए मुझे छोड़ा था उठा के बाहर फेको इस और इसके बच्चे को कुछ सक्म आप चाहकर भी किसी को नहीं दिखा पाते ऐसा ही दर्ध अर्णव की सीने में दफन था और शायद अंजना की भी अगले दिन अवनी काम करने उस मकान में पहुचती है तो वहाँ कुछ तयारी होता देखती है दीदी यहाँ क्या हो रहा है मेरे पोते का मुंडन है गेस लोग आती ही होंगे तु फटा-फट काम निप्टा दी और सुन आज घर मत जाना जो महमान आएंगी वो कुछ पैसे देंगी तेरी नाम के तेरी कमाई हो जाएगी अवनी यह सुनकर खुश हो जाती है और पैमान आने लगती है तभी दर्वाजे से अंदर आती है निरंजन और अंजना वो आकर अंदर बैठती है यह लो हमारे खास महमान तू अभी आए है हमारी गरीब खाने में आने का बहुत शुक्रिया बहेंजी है आपका अबनी बेटा शर्वत लातो अंजना निरंजन अपनी का नाम सुनते ही एक दूसरे की और देखती है अपनी? नौकरानी है हमारी बड़ी होनार है फंक्शन का न्योता अर्नव के पास भी पौझा था तो वह भी विमार हालत में उठकर धीरे धीरे उस खर में अंदर जा ही रहा था अपनी शर्बत लेकर बाहर आती है और वह सामने अपने माबाप अंजना और निरंजन को देख चौक कर शर्बत गिरा देती है वहीं अंजना निरंजन अपनी बेटी को नौकरानी बना देख कर हिल गए थे अपनी तुम ये सब अपनी को सारी आखे चारो और से घूर रही थी अब देखिये अगले भाग में कि कैसे जिंदगी के इस चक्र व्यू से निकलेंगे कहानी के एहम किरदार बाहर अपनी के नजरों के सामने एक और उसके माबाप थे तो दूसरी और उसका पती अर्णव अपनी के हाथ से शर्बत की ट्रे नीचे गर जाती है सारे महमानों में संसनी फैल जूगी थी अपनी बेटा तु तु यहां ये काम ऐसे क्या नौबत आ गई थी अपनी की नजर नीचे जुकी हुई थी नौबत क्या आई होगी जी, अपने मापापको जलील करने के लिए जान भूच कर कर रही होगी इसमें तो कसम भी खाली है न कि हमारी समाज में नाक कटा कर ही रहेगी अवनी तुम ये सब इतना चोटा काम करना जरूरी था क्या आवनी हाँ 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 ज़रूरी था अगर मैं अपना परिवार बचाने के लिए और खर चलाने के लिए मेहनत मजदूरी कर रही हूँ तो इसमें क्या बड़ा क्या छोटा कम से कम किसी के आगे हाथ तो नहीं फिला रही न पापा निरंजन अपनी के और जैसे ही बढ़ता है वो उसे रोप देती है बस रहने दीजी जिस दिन आपने मुझे मेरे हालातों पर छोड़ दिया था तब ही आपकी अपनी आपको छोड़ चुकी मॉम और डाड मेरे अकाउंट ब्लॉक कर मेरे डॉक्युमेंट्स छिपा कर आपने सुचा कि मैं आकर गिरगर आओंगी नहीं मैं आई थी मैं आपसे बात करना चाहती थी तब आपने मेरी एक ना सुनी अपनी पापा से ऐसे बात करेगी तू? बस सच पोल रही हूँ मॉम और ये सच पोलने की हिम्मत मुझे मेरे पती यानि अर्नव से मिली है मैं जान गई हूँ कि रोटी मीठी होने से ज्यादा एक ही रोटी में दोनों का मिल बाट कर खाना ज्यादा मीठा है अरे अरे भाई साहब भाबी जी मैं तो जानती ही नहीं थी कि अपनी आपकी बेटी है अगर जानती तो ये सब काम थोड़े ही कराती, मुझे माफ कर दो दुनिया भर में में रेफरेंस से नौकरिया मिलती है और यहाँ मेरे माभब की रेफरेंस की वज़े से मेरी नौकरी चली गई आज चलो अर्नव, जिंदिकी अभी बहुत लंबी है, साथ मिलकर जीनी है, चलो यहाँ से अपनी का स्वाभिमान आज भरी भीड में बोल रहा था, अर्नव को अपनी पत्नी पर बहुत गर्फ था दोनों घर लोटने लगते हैं, तभी अंचना जाती हुई अपनी की और देखकर मस्कुराती है अच्छा हुआ इस लंगडी घोडी पर दाव नहीं लगाया मैंने, हम, चलो देखती हूँ, यह खेल कहां तक जाता है अवनी और अर्नव घर लोटते हैं, अवनी अर्नव से नजरी चुडा रही थी, तभी अर्नव उसे अपने पांस बिठाता है और उसके हाथों पर मलहम लगाता है मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ अवनी, शायद तुम नहीं जानती हो और यह कहती ही, अवनी अर्नव के कालों को चूम लेती है आज पहली बार अर्नव और अर्नव और अवनी में पती-पतनी वाला रिष्टा बनता नजर आ रहा था और उन दोनों के बीच नजदी के आ जाती है, और दोनों के बीच रुका हुआ वही प्यार बहने लगता है अब अर्नव और अवनी के बीच सब ठीक हो गया था कुछ दिन में अवनी मा बनने वाली होती है, मगर ये बात अर्नव से नहीं कहती है मैं अर्नव को सर्प्राइस दूँगी और उसे बता दूँगी कि कैसे एक नक्चड़ी से लड़की तुम जैसे भूले और साफ मन के लड़के के प्यार में पढ़ गई थी उधर अर्नव के भी मन में कुछ तो चल रहा था ये एकदम सही समय है, अवनी सिंग शाम को जब अपनी घर आती है तो उसे अर्नव कहीं नहीं मिलता वे उसे घर के हर जेंगे ढूंडती है, तभी उसे एक खत मिलता है मुझे ढूंडना है तो उस पते पर आना अवनी, यहीं हमारी कहानी शुरू हुई थी यहीं हमारी कहानी का फैसला होगा और अवनी अच्छे से तयार होकर उस पते पर जाने के लिए निकल जाती है अविनाश गाड़ी चला रहा था कि तभी उसे पेड़ के पास फिर से महक नजर आती है अविनाश गाड़ी रोकर महक को अंदर बुला बिठा लेता है अविनाश तभी महक अपने पेने नाखून अविनाश की गर्दन पर लगा देती है अपनी कौन है? कौन है अपनी? पूरा शहर अपनी और अविनाश के बारे में बात कर रहा है शान, शान, मेरी मा शान, कुछ नहीं है अपनी मेरे लिए, कुछ भी नहीं वो तो बसे खेल खेलते हुए, वो मुझसे अपना दिल लगा बैठी थी बेवकूफ लड़की तो मार डाले उसे, बोलो नहीं नहीं, अपनी को जरा भी चोट मत पहुचाना अविनाश के चहरे की बेचेनी, महक के मन में एक शक पैदा कर देती है अपनी उस पते पर पहुचती है, तो वह पता तो उसके ऑफिस के पास का था जिसे देख अपनी खुश होती है हाँ, मुझे याद आगया अर्नव, कि हमारी कहानी यहीं से शिरू हुई थी जब मैंने तुम्हारी तोफे को ठुकराया था, मैं सब चान गई हूँ मगर तुम हो कहाँ? अपनी थोड़ी आगे जाती है, तो सामने एक बड़ा सा बंगला होता है, जैसे कोई महल हो वह उसमें घुस्ती है और बड़ा दर्वासा जैसे ही खोलती है, अंदर का नजारा देख, अपनी की आँखे फटी की फटी रह जाती है तुम? मगर कैसे? सामने लगे आलिशान सोफी पर बैठा अर्नव, यूँ बैठा था जैसे वे ज्रियासप का राजा हो, वे अपनी को देख कर जोर सी हसता है आओ हनी, आओ, क्या हुआ, घर अच्छा नहीं लगा, ओ, तुम्हारे अउकास से कहीं छोटा तो नहीं है, और बड़ा घर चाहिए अर्नव, ये सब क्या है? यही मेरा सच है अपनी, अर्नव, रायचन, करोड़ पती अर्नव, रायचन धूमै, अरे अब तौ अपनी कितनी खुश होगी, कि उसका अपनी करोड़ पती है, तो वो क्या हुई, करोड़ पत्नी? और अर्णव अबनी का चेहरा पकड़ कर उसे भीशते हुए फर्श पठा केल दीता है अर्णव आखिर क्यों कर रहे हो तुम ये सब? क्यों? क्योंकि नफरत है मुझे तुमसे, बहुत नफरत जीतो कर रहा है कि तुम्हें यहीं खत्म कर दूँ वगर तुम्हें मार कर भी क्या मिलेगा मुझे? जानती हो, जब मैं तुमसे एश्का वो खेल खेल लहा था तब मुझे कितनी तकलीफ होती थी तुम्हारे करीब आकर जीतो करता था कि मर जाओ वगर मैं क्यों मरू? मैं प्यार करने लगी हूँ तुमसे अर्णव अच्छा, मुझसे या मेरी दौला से, सच बताना अपनी अर्णव के नफरत की आग अपनी को भयंकर जला रही थी तभी जैसे ही वे अपनी पर हाथ उठाने लगता है कि अर्णव का कोई हाथ रोक लेता है अपनी उसका चहरा देख चौक जाती है ये चहरा, ये तो मैंने कहीं देखा था हाँ, अर्णव के उस रेड रूम में जहां उसकी मा की तस्वीर लगी थी उसी के पास मेरा हाथ छोड़ दो मॉसी, इसने मेरी जिन्दगी को नरक किया है अब नरक कैसा होता है, ये देखने की बारी है इसकी अपनी अर्णव की कदमों में पढ़ कर गर गर आने लगती है आखिर मेरा कसूर क्या है अर्णव? सिर्फ यही ना कि मेरे उस अकर ने तौफ़े को ठुकडात कर तुम्हारी अकर को ठेस पहचाई अगर ऐसा है तो लो, आज मैं हिसाब बराबर कर देती हूँ, तुम्हें एक तौफ़ा देकर मैं मा बनने बाली हूँ तुम्हारे बच्चे की अर्णव नई सिंदगी हमारे सामने खड़ी है, फ्लीज ऐसा मत करो अर्णव अवनी के और जाता है, उसके आँख में आसु थे और वहे जाकर अवनी को प्यार से सहला कर उठाता है, अचानक से उसके बालों को खीच कर उसे घर की चोखट के और धकेल दीता है इस घर में रहने के लिए जगह कमाई जाती है, अगर यहां रहना है तो वही सब करना होगा जो तू दूसरों के घर जाकर किया करती थी अवनी सिंग इस घर में रहना है तो तुझे पहले या नौकरानी बनना होगा और अगर काम ठीक से किया तो यहां रहने को एक कोना तुझे मिल जाएगा अवनी यह करने के लिए मान जाती है मैं करूंगी, मैं अपने बच्चे को इस दुनिया में सुरक्षित लाने के लिए सब करूंगी और उस दिन से आलिशान जिन्दगी जीने वाली अवनी उल्टी गिंती शुरू हो गई थी अवनी दिन रात घर को साफ कर्ष चमकाया करती और अवनी जान बूच कर गंदी जूते से फर्ष खराब कर देता था अवनी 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 का मन पिखलानी की हर कोशिश कर रही थी अवनी ये लो तुम्हारा पसंदिदा हलवा मैंने बनाया है ओ, how sweet of you अवनी तब ही उसे याद आता है कि कैसे अवनी ने अर्नव की चीज़ों को ठुकराया था और ये याद कर अर्नव हलवे की प्लेट उठा कर फैट देता है तुम मेरे नज़देखाना कि कितनी ही कोशिश कर लो अवनी पर तुम कभी काम्याब नहीं हो सकोगी तुम मार तो ना मुझी चलो रोज रोज तेलतल करके टॉर्चिर कर रही हो उससे अच्छा एक पार ही में खतम कर दो ना या मैं खुद ही को खतम कर लेती हूँ और अवनी चाको उठा कर खुद की गर्दन पर जैसे ही लगाती है अवनी अर्नव उसके हाथ को कसकर पकड़ता है और उसे अपनी बाहों में खीच कर उसकी गर्दन दबानी लगता है मगर अवनी अर्नव की नफरत की परत को हटा कर अपने लिए प्यार जगाने की हर कोशिश करती है उस रोज अर्नव अपने कमरे में बैठा हुआ था कि तभी अपनी अपने गीले बालों के साथ वहाँ जैसे ही गुजरती है उसका पाउं फिसलता है और वो गिरकर उसकी पाउं में आ जाती है अर्नव की धड़कने तीस हो गई थी वे जजग कर दूर हटता है मगर अपने उसे था में रखती है और उसके सीने को छूती है क्या हुआ था कि तीस हो रही है अब और अब तुम कितनी ही नफरत कर लो मगर मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे कितना प्यार करते हो नहीं करता मैं, मुझे तुमसे कोई प्यार नहीं है अच्छा, तो मुझे अपनी नस्दी क्यों नहीं आने देती हो कहो, जो समय हमने साथ बिताया था क्या उसमें एक भी सचा पल नहीं, जिसमें तुमने मुझे से प्यार ना किया हो अर्णव अपनी आखे बंद करता है, तो उसे अपनी के साथ बितायल हमें याद आते हैं और बैभड़क कर वहां से उठता है अर्णव का गुस्सा अपनी को देख कर दिनों दिन बहुत बढ़ रहा था ये देख अर्णव की मौसी भी उसे बहुत टॉचर करती थी जैसी मा वैसी बेटी, इन दोनों ने तो कसम खा रखी है कि इस घर को नरग बनाएंगे ही ये मासी मेरी मा के लिए क्या कह रही थी, मा का इन सबसे क्या वास्ता पायल राज के घर पर जाती है और दरवासे की घंटी बजाती है राज को बिन बताए, यहां आथ हो गई, बस मुझे कोई देखे न, क्या करूं वापिस चली जाओं क्या, चली ही जाती हूं और जैसे ही पायल लोटने लगती है, उसके घर का दरवासा खुलता है और रहे देखती है कि सामने राज की मा अंजना खड़ी थी, जो उसे घूर रही थी ए, ऐसे चिपकर कहा जा रही है लड़की, तूने ही फसा रखा है न मेरे बेटे राज को अपनी दौलत के जाल में अंजना पायल का हाथ खीच कर उसे अंदर ली जाती है नहीं आंटी, ऐसे कोई बात नहीं है, वो तो बस में आओ राज मा कौन है? अरे पायल तुमका बाई अंजना राज और पायल दोनों को घूरती है बस भी करो मा, ये एकदम डर गई है बड़ी ही सीधी लड़की है ये तो रॉय परिवार में ऐसी सीधी लड़की कैसे हो गई? वो मैं कोदली हुई हूँ ना मा जी, इसलिए शायद मा आज तक पायल ने हमारी बहुत मदद की है जैसा जैसा इसे करने को कहा, वैसा ही इसने किया मगर अब वक्त आ गया है, हमें हमारे सवालों के जवाब जानने का आखिर क्यूं आपने पायल से इसी के परिवार के खलाव साजे सचने को कहा? आखिर क्यूं आपको अवनी दीदी से इतनी चिड़ हो गई? इश्क, मेरे बच्चे इश्क इस इश्क में मर जावा, तू जो कहे वो कर जावा नफरत परिबार से नहीं, अविनाश के बाप सुजीत रोय से है, बरसो पुरानी नफरत अपनी काम कर ही रही थी कि दर्वासे की घंटी बच्चती है और मौसी दर्वासा खोलती है तो अपनी के कानों में एक लड़की की आवास आती है, मौसी भाई घर पर है क्या? अपनी उत्सुकता वर्ष जांक कर देखती है, तो दर्वासे पर वहे खड़ी उस महक को देखती है ये लड़की ये तो वही है जिसने अर्नव पर हमला किया था, आखिर ये सब चल क्या रहा है? ये लड़की अर्नव को अपना भाई कह रही है, तो फिर ये उस दिन अर्नव पर हमला क्यों कर रही थी? और अगर अर्णव की अगर कोई बेहन है तो उसने कभी कुछ पताया क्यों नहीं और महक घर के अंदर आती है और सीधे ही अर्णव की कमरे में चली जाती है अपनी चुपकी से दोनों की बात सुनने कमरे की पास जाती है जब अर्नव जखमी हालत में अपने पुराने घर के बिस्तर पर था तब महक जो उसकी बेहन थी उससे वहाँ मिलने आई थी उसकी हाथ में अभी भी वही चाकू था अब क्या करने आयो तुम यहाँ पर चोटी तुम कर चुकी हो जो तुमें करना था भाया I'm sorry मैं तो उस अपनी पर हमला करने वाली थी तब ही आप बीच में आ गए और मैं गलती से आप पर ही चाकू चलाने लगी मेरी बास सुन जोटी भले ही अपनी हमारी दुश्मन है मगर मैं उससे सच में प्यार करने लगा था और अपनी को चोट पहुचाने कहा केवल मुझे है सिर्फ मुझे आपका खेल मुझे समझ ही नहीं आता भाया आप अपनी को चोट पोचाना चा रहे हो या खुद चोट खा रहे हो यहां से चली जा महक, इससे पहले कि अपनी लौट कर आए तब ही अवनी के आती ही महक वहाँ से भाग जाती है पर मैं उससे बहुत प्यार करती हूँ भया आप एक बार तुससे मिल लो मैंने बोल दिया न बस एक बार कह दिया तो कह दिया अब तुम्हें इस गर में रहना है तो मेरी बात माननी होगी ठीक है तु नहीं रहना यहां आज अगर मा होती तो वो मेरी बात जरूर सुनती पर मा नहीं है न महक और किसकी वज़े से ये तुम जानती ही हो वो संजना और अवनी की वज़े से अवनी ये सुनकर चौक जाती है मा और मेरी वज़े से? आखिर अर्णव कौन सा रास दबाए बैठी हो तुम अपने सीने में? प्यार ने नहीं नफरत नी तुम्हारे दिल में घर कर लिया है महक वहाँ से चली जाती है, उसका पीछा करते हुए अवनी भी उसकी और जाने लगती है कुछ देर बाद महक रुक जाती है और वहाँ खड़े अविनाश की और मुड़ती है अविनाश को देखती ही अवनी चौक जाती है तो महक अविनाश की बात कर रही थी और मुझे लगा था कि वह मुझसे प्यार करता है क्या कहा तुम्हारे भाई ने महक? अपनी कुछ समझ पाती की तभी उसे का आवास सुनाई देती है अपनी अपनी मा को वहाँ देख हैरान हो जाती है वह देखती है कि वहाँ उसकी मा अंजना अपने बेटे राज और उसकी गर्फरेंट पायल के साथ आती है इसका जवाब तो आपको अंजना अंटी ही देंगी भया मेरे कहने पर पायल तुम पर नजर रखती थी ताकि मैं जान सकूँ कि आखिर उस घर में चल क्या रहा है पायल और राज एक दूसरे से प्यार करती है ठीक वैसे ही जैसे मैं भी किसी से प्यार करती थी अच्छा होगा अगर तुम दो प्यार करने वालों को आपस में मिला दो तो मैंने चो किया अपने प्यार के लिए किया भया पता नहीं अंजना अंटी की बातों में एक अलग सा सच है मगर उन्होंने कभी हमसे वो सच कहा ही नहीं महक और अविनाश एक दूसरे की चहरी के और देखते हैं पर आखरी सब चल क्या रहा है और अवनी क्या अवनी भी इन सब में मिली हुई है सब बात कर ही रहे थी कि तबी दूर खड़ी अवनी को एक फोन आता है और प्लेन में बैठी अवनी इखिड़के से बादलों की उचाई देख रही थी क्या चीने चली थी, क्या सिंद्गी ने मुझे खुमाया है प्यार करती थी अविनाश से और कमबक्त किस्मत ने मुझे अर्णव से मिलाया है अरे हम तो पहले ही मरे हुए थे साहब चारो और से गाड़ी आ रही थी, कि तभी उसे सडक से एक और खड़ा अर्णव नजर आता है तो दूसरी और अविनाश खड़ा था, अवनी घबराई हुई, दोनों की और हाथ फिलाई हुई थी मेरा मन बहुत खबरा रहा है, मेरा हाथ थाम लो अविनाश, सुनो न मगर अविनाश अवनी की आवाज सुनकर मुह फेर लीता है, तभी वह अर्णव को पुकारती है और अर्णव जैसे ही सडक पर आता है, उसे एक गाड़ी जोर से टक्कर मार कर चली जाती है अर्णव खोन से लगपदव ही सडक पर पड़ा था तेरे लिए मैं मर जावा इश्क में मर जावा, तू जो कहें मैं कर जावा इस इश्क में मर जावा अमनी संभल पाती की तब ही अमिनाश उसके करीब आता है और उसे कंधों से पकड़ कर हसता है चलो तो फिर मर जाओ और अमनी को गाड़ी के आगे धकेल देता है और वह भी तड़ब तड़ब कर मरने लगती है मर जावा अपनी दम तोड़ देती है और तब ही उसके प्लेन में आग खुलती है वे पसीने से लगपत थी ओ ये सपना था बताया था ना दोस्तो कहानी में एक मौथ होगी शायद मेरी ही पर जब सारी खेल की डोर किसी और के हाथ में हो तो चीना मरना भी वही डिसाइड करता है तो आज जा रही हूँ मैं इस खेल की आखरी बाजी खेल ले कुछ देर पहले अपनी के पास जो फोन आता है उस फोन पर कौन था इस खेल को समझना चाहती हो तो तुम्हारे पास एक लिफाफा आएगा उसमें प्लेन का टिकट है उसे लो और मेरे पास आजाओ अपनी सामने खड़े अपने परिवार और सब को दीख रही थी फोन पर कौन था वे नहीं जानती थी अर्नव इस नफरत की खेल में मेरे प्यार को जीतना ही होगा हर हाल में जीतना ही होगा प्लेन रुकता है और अपनी चली जाती है अपनी किसी से मिलने गई थी फोन पर क्या हुआ था ये बात भी एक रास ही थी अगले दिन अपनी जब घर लोट आती है तो दर्वाजे पर उसे मौसी मिलती है और महरानी हुआई पिकनिक पर यहाँ तेरा घर परिवार है ये तो तु भूल ही गई होगी ना हाँ भूल गई थी सब भूल गए हो और अपनी जैसे ही अंदर आके देखती है तो हैरान हो जाती है वहाँ एक छट के नीजे अपनी का आज और बीता कल एक साथ खड़े थे सामने अविनाश उसकी गर्फरिंड महक, राज और पायल और उसके माबाप अंजना और ननजन खड़े थे अवनी दूसरी और देखती है तो उस और अविनाश का बाप सुजीत रॉय और अर्नव खड़ा था आप सब यहाँ अविनाश के डैड मेरी कमपनी में काम करते हैं अवनी कितनी अजीब बात है ना जिस अमीर रईस अविनाश के साथ तुम शादी करना चाहती थी उसका परिवार तो खुद मेरा नौकर है अपनी यह सुनकर नजरे जुका कर शर्मिंदा हो रही थी मेरी बात तो सुनो अर्नव एक बार अपनी अर्नव की और बढ़कर उसका चेहरा सहलानी लगती है तब ही अर्नव उसका हाथ जपटकर उससे अपने से चिपकाता है और अपनी सारी भडास निकालता है आज जानती हो तुम्हारा यह आशिक मेरे घर की चोकर पर क्यों आया क्योंकि यह मेरी बहन का हाथ मुझसे मागना चाहता है बताओ अब यह तो मुझसे गरीब है उपर से मेरी पतने का आशिक भी है और मेरी मा का कातिल भी मेरी मा तुम सबकी वजह से मरी है इसलिए मुझे नफरत है तुम सबसे नफरत अबनी कुछ बोलती कि तभी दर्वासे की घंटी बजती है सब एक साथ दर्वासे की और देखती है जाओ अर्णव दर्वासे पर कुछ है तुम्हारे लिए एक फिल्म तुमने मुझे दिखाई एक फिल्म अब मैं तुम्हें दिखाऊंगी जाओ और अर्णव जैसे ही दर्वासा खोलता है वे अपने घुटने जमीन पर टिका कर फूट फूट कर रो पड़ता है तरवासे पर अर्णव की मरी हुई मा जिन्दा होकर खड़ी थी मा! मा! मैं तुझे देख रहा हूँ! मुझे ठपड मार! सहला! पर विश्वास दिला कि यह तु ही है! हाँ बिटा! यह तेरी मा ही है! मैं ही हो! अर्नव अपनी मा के सीने से लग कर फूट फूट कर रोता है महग भी अपनी मा से मिलती है पर मा कहां थी तू इतने सालों से और मुझे कैसे डूंडा आज तक तू मेरे पास क्यों नहीं आई मा देख तेरे बेटे ने कितना वड़ा सामराज्य बना लिया बस बस मैं आई नहीं लाई गई हूं और अर्नव की मा सुलोचना अंजना की और देखती है अंजना अब समय आ गया है सबको खेल बताने का खेल? कौनसा खेल? अंजना, क्या तुम भी कुछ खेल लही थी जो मैं नहीं जानता? कुछ नहीं, पूरी कहानी मैंने ही लिखी थी अपनी के पापा, क्यों सुजीत, अब भी अंजान ही बने रहोगे? सुजीत अंजना की बात सुनकर नजरे चुरा लेता है ओ गाड, बच्चों की जलाए के मास्टर माइंड तो खुद हमारे पेरेंट से अपनी तुम सही कह रही हो अबिनाश, और अबिनाश अर्नव और अबनी सुजीत की और बढ़ती है बड़ी प्रॉपर्टी की मालकिन, ये देख मेरे मन में लाला चाया और मैंने उनसे सुलोचना का हाथ मांग लिया और जिस दिन अंजना और मेरी शादी थी, उस दिन में वहाँ गया ही नहीं नहीं आया न वो, मेरी गरीबी के आगे आज मेरा प्यार हार गया न भगवार, हार गया मगर सुलोचना के साथ शादी से पहले ही अंजना ने सुलोचना को सारा सच बता दिया और उसने शादी करने से मना कर दिया, और अर्नव के बाबा से शादी कर ली और फिर इस सालिम सुजीत ने मेरी परिवार को चोट पहचानर शुरू कर दी ऐसे में अंजना ने मेरी बहुत मदद की थी और मुझे इसकी नजरों से दूर भीश दिया तू जो आज तक सोचता आया है कि अंजना की परिवार ने मुझे मारा है और पायल बेटी इसलिए मैं ये सब खेल तरी परिवार के साथ खेल रही थी ताकि सुजीत और उसकी उलादों को पता तो लगी कि प्यार कर रहे तो अपनी दौलत की पोटली को दरिया में डुबा देना ही बहतर है अरे हैसियत तो अच्छे-च्छे माहरा जाओ की नहीं बची गिन आती है मुझे सुजीत तुझ पर कि मैंने कभी तुझे अपना दिल दिया था मेरे लिए निरंजन ही मेरा बेस्ट चुनाव है अपनी बेटा मैंने और तेरी माने इस खेल में तुझे को मौरा बना दिया हमें माफ करना माफ करना बेटा ये सुन अवनी जोर से हसने लगती है उसे हसता देख सब चौक जाती है चौक गए ना कहा था हर गेम चेंजर के पीछे भी एक मास्टर माइन होता है आपको क्या लगा अर्नव की जिंदगी में आपने मुझे भीजा था नहीं मैंने अर्नव को चुना था तो मैं क्या लगा था अर्नव कि कोई लड़का मुझे इतना चाहेगा और मैं बस इसकी गरीबी ही देखूंगी नहीं पागल नहीं जब भी अर्नव मुझे स्टॉक करता था मेरा पीछा करता था तब मैं बहुत अच्छा महसूस करती थी मगर लड़की होना तो थोड़ा भाव खाना तो बनता है डियर हास्वें मैंने ही अर्नव की गरीबी को चुना था और इस खेल में बाजी कुछ ऐसी घूमेगी मैं नहीं जानती थी जब मैंने अर्नव की मा की तस्वीर देखी तो मैं जान गई थी थी वो कौन है ये तो सुलोचना अंटी है मा की दोस्त पर ये तो जिन्दा है ना आखिर इस गुथी को मैं सुलजा कर ही रहूंगी और फिर अपनी ने सारा खेल अपने इशारो पर चलाना शुरू किया अर्नव की साथ मेरी शादी कोई जबरदस्ती नहीं थी उन गुंडों को मैंने ही कहा था घरों में नौकरानी बनकर काम करना मेरे प्यार की अकनी परिक्षा थी ताकि अर्नव मेरे अंदर का प्यार देख सकी मैंने ही मेरे माबाप को खुद से दूर किया ताकि मैं और अर्नव अकेले ही जीवन की इस आग में जल कर तपे सारे पासे मेरी और चाली मेरी ही थी और आप सब सोच रहे थी कि तहानी आप लिख रहे है बोला था ना दोस्तों इस इश्क में मौथ तो तैय है अब वो पहले वाली अबनी की ही क्यों न हो चाहे सब हैरान थे अबनी को ऐसा देख सुजीत सबसे माफी मांग कर राज और पायल के रिष्टे को हा करता है और वही महक और अविनाश भी एक हो जाती है अर्नव अपनी का प्यार देख उसे सीने से लगाता है मुझे माफ कर दो, मैं नफरत में अंधा होकर कुछ नहीं देख सका अर्नव अपनी को सीने से लगाता है और सब मिलकर अविनाश, महक और राज पायल की शादी करा देते हैं इसी तरह नफरत की आग में जल रही कहानी प्यार की छाओ तले खत्म हो जाती है ऐसी ही दिलचस्प मनोरंजन से भरी कहानिया देखने के लिए हमारे चैनल लव सिटी को देखना ना भूले और सुनो सब्सक्राइब करना दो बिलकुल भी ना भूले थैंक्स फर वाचिंग